इस लेक्चर में Nuclear Waste Facility, Radioactivity और Nuclear Power Plant के बारे में डिस्कस करेंगे कि हमारे देश में कितनी बिजली Nuclear Power Plant से जनरेट होती है और कहां-कहां पे ये लगे हुए हैं हमारे इंडिया में Nuclear Power Plant. यह आपका प्रीलिम्स, मेंस, मेंस में आपका जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेटेड और जीएस पेपर टू के लिए पॉलिसी वगैरह में, और आपका ये इंटरव्यू के लिए भी मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है। तो पूरा डिटेल से डिस्कस करेंगे हम, बेसिक पार्ट भी पढ़ेंगे और इसका जो भी अब तक का डेवलपमेंट है इंडिया का वो भी डिस्कस करेंगे। पहले जानते हैं हमारे इंडिया में कितने न्यूक्लियर रिएक्टर हैं और कितने पावर प्लांट हैं। इंडिया में अभी देखो सात Nuclear Power Plant हैं, Nuclear Power Plant जहां पे बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर लगे हुए हैं। कहां पे हैं ये? ये देखो अपना हिंदुस्तान, ये सात है भाई साहब। ये है कुडनकुलम Nuclear Power Plant, ये तमिलनाडु में रसिया की मदद से बनाए जा रहे हैं। यहाँ पे छह रिएक्टर हैं, Nuclear Power Reactor. यहाँ पे देखो ये मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन के पास है, कालपक्कम भी बोलते हैं इसे, कालपक्कम Nuclear Power Reactor या Nuclear Power Plant, और उसमें न्यूक्लियर रिएक्टर लगे हुए हैं, नाभिकीय रिएक्टर। नेक्स्ट एक है कर्नाटक में Kaiga, Kaiga Nuclear Power Plant. एक तारापुर में, ये है महाराष्ट्र में दो हैं, तारापुर और एक है आपका जैतापुर। यहाँ पे तारापुर जैतापुर है यहाँ पे महाराष्ट्र में, यहीं पे पास में ही है ये। एक है आपका ये काकरापुर पावर स्टेशन, ये है आपका कहाँ पे, गुजरात में है ये। एक राजस्थान में है रावत भाटा या राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन के नाम से भी जानते हैं, या रावत भाटा। एक है आपका यूपी में नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन या एटॉमिक या नरोरा न्यूक्लियर पावर स्टेशन। तो ये टोटल सात हैं मेजर Nuclear Power Plant जो हमारे इंडिया में, और इनमें बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर लगे हुए हैं। और इनकी टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी कितनी है अभी देखो, ये लगभग छह हज़ार सात सौ अस्सी मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी बिजली प्रोड्यूस करते हैं इन Nuclear Power Plant में। और ये हमारे इंडिया में जितनी भी टोटल पावर जनरेशन होती है, जितनी भी बिजली बनती है, लगभग तीन लाख पचानवे हज़ार पिछहत्तर मेगावाट की बिजली बनती है हमारे इंडिया में। ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर की जो साइट है ना, वेबसाइट, गूगल पे सर्च कर, सर्च करोगे ना आप मिनिस्ट्री ऑफ पावर, उसकी साइट खुल जाएगी, वहाँ से डेटा लिया गया है। तो लगभग अगर टोटल कैपेसिटी देखें न्यूक्लियर रिएक्टर से कितनी बिजली बन रही है हमारे इंडिया में, जितनी टोटल बनती है, टोटल का लगभग वन पॉइंट नाइन परसेंट, तो मोटा मोटा मान लो कि टू परसेंट के अराउंड न्यूक्लियर पावर से बिजली बनती है हमारे देश में। ये देखो सबसे ज़्यादा बनती है कोल से, कोयला से, कोयला से बिजली बनती है भाई साहब। कोयला जलाते हैं जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, थर्मल पावर प्लांट में कोयला जलाएंगे, उससे स्टीम पैदा होगी, भाप, हीट पैदा होगी, उससे टरबाइन घुमाते हैं। और टरबाइन क्या करते हैं, बिजली बनाते हैं भाई साहब, टरबाइन, टरबाइन इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। जैसे आपने जनरेटर तो देखा होगा, शादी ब्याह सबके आसपास घरों में होते हैं, जनरेटर लेके आते हैं बिजली बनाने के लिए, वो बिजली जनरेट करता है, बिजली बनाता है। वो डीजल यूज करता है ना एनर्जी के लिए, डीजल वगैरह डीजल यूज करता है, और उसके अंदर टर, टरबाइन लगे होते हैं जनरेटर के अंदर। डीजल से एनर्जी मिल रही है जनरेटर को, अब वो टरबाइन घूम रहे हैं, टरबाइन घूमने के बाद बिजली बना रहे हैं, समझ रहे हो। तो ये प्रोसेस तो आपको पता ही होगा बिजली कैसे बनती है। तो कोयले से सबसे ज़्यादा 53.9%, ये देखो मोटा मोटा आपको इतना याद होना चाहिए कि कितनी बिजली सबसे ज़्यादा बन रही है और कितनी बन रही है, लगभग 54%। ये इंटरव्यू में भी आपसे पूछ सकते हैं, समझ रहे, पूछा भी जाता है, बहुत बंदों से पूछते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी उसके बाद दूसरे नंबर पे आती है 35.4%। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब नवीनीकरण ऊर्जा, जैसे हवा से बिजली बन रही है, विंड पावर, सोलर एनर्जी सूर्य से एनर्जी बन रही है, बिजली बन रही है, तो रिन्यूएबल एनर्जी से 35.4। सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी में हाइड्रो पावर, जो लार्ज हाइड्रो पावर प्लांट है उनसे बन रही है 12.6। उसके बाद विंड पावर से 10.1%, सोलर पावर से 8.7%, फिर बायोमास से 2.7%, स्मॉल हाइड्रो पावर प्लांट है उनसे 1.3%, और वेस्ट टू पावर, जो वेस्ट बच जाता है ना घरों का, इंडस्ट्रीज का, उसको वेस्ट से भी पावर जनरेट कर रहे हैं, वो है 0.04%। समझ रहे हो, ये क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी में आता है, नवीनीकरण ऊर्जा में रिन्यूएबल एनर्जी। उसके बाद आता है नंबर गैस का, गैस से भी बिजली बन रही है भाई साहब 6.9% हमारे देश में। उसके बाद नंबर आता है न्यूक्लियर पावर का 1.9%, लगभग 2% मान लो। फिर लिग्नाइट से बन रही है 1.7%, फिर डीजल से 0.2%। तो ये डेटा है पावर का टोटल। अब समझते हैं कि ये न्यूक्लियर जो पावर बन रही है इसमें कितने तरह के रिएक्शन होते हैं। ये भी देखो बेसिक नॉलेज है, पूछ लेते हैं इनको भी। देखो पहले थोड़ा बेसिक समझते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी दो तरीके से बनाई जा सकती है। एक तो है nuclear, nuclear fusion reaction. Nuclear fusion मतलब नाभिकीय संलयन। देखो भाई साहब इतना बेसिक से मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स साइंस से नहीं पढ़े होते, आर्ट बैकग्राउंड के होते हैं, आर्ट से पढ़े होते हैं, तो उनको ये बेसिक नॉलेज बहुत ही कम होती है। तो जो आर्ट से भी पढ़ा है या कॉमर्स से पढ़ा है उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद होगा, और जो भाई साहब साइंस से पढ़ा उसे तो पता, पता ही होगा। ये आप ना देखें, आगे लेक्चर को फॉरवर्ड करके देखें। तो Nuclear fusion रिएक्शन से बनती है एक न्यूक्लियर, मतलब न्यूक्लियर से जो बिजली बनती है दो तरीके से बनाई जा सकती है। Nuclear fusion रिएक्शन से, नाभिकीय संलयन क्रिया बोलते हैं हिंदी में। एक बनती है Nuclear Fission, Nuclear Fission, इसको बोलते हैं नाभिकीय विखंडन क्रिया, Nuclear fusion रिएक्शन। तो Nuclear fusion में क्या होता है? फ्यूजन में, Nuclear fusion में होता है दो छोटे न्यूक्लियाई, हाइड्रोजन Atom दो मिलके एक बड़ा Atom बनाते हैं, हीलियम Atom, हीलियम Atom बनाते हैं। ये मैंने क्या लिखा वन वन, ये तो पता ही होगा आपको। यहाँ पे एटॉमिक नंबर लिखते हैं हम। आपने केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल पढ़ी होगी जिसमें एलिमेंट लिखे होते हैं। सबसे पहले नंबर हाइड्रोजन का आता है और उसका एटॉमिक नंबर एक है, हम उसे नीचे डिनोट करते हैं एटॉमिक नंबर को, यानी कि एटॉमिक नंबर मतलब आपका परमाणु क्रमांक, और ये ऊपर लिखते हैं एटॉमिक मास, यानी कि परमाणु भार हिंदी में बोलते हैं। तो ये एक होता है इसका एटॉमिक नंबर, एटॉमिक मास भी इसका एक ही होता है। ये दोनों मिलके एक हीलियम का Atom बना लेते हैं। हीलियम का एटॉमिक नंबर दो है और इसका मास है चार। तो इस ये बोलते हैं इसको Nuclear fusion रिएक्शन। यही जो हमारा सूरज है ना, सन, उसमें यही रिएक्शन हो रही है, जिसकी वजह से जब ये रिएक्शन होती है ना, हीलियम तो बन जाता है लेकिन प्लस कुछ हीट और एनर्जी निकलती है, ऊष्मा और एनर्जी, हीट और एनर्जी। वो हीट एनर्जी जो निकलती है ना, उससे ही तो बिजली बनाई जाती है। और सन में जो एनर्जी निकल रही है, सन से हमें यहाँ अर्थ पे मिलती है भाई साहब, ये रोशनी आ रही है, इससे सबको एनर्जी मिल रही है, पेड़ पौधों को, हमको, ये इसी वजह से मिल रही है। जब ये रिएक्शन होती है Nuclear fusion सन में, तो ये हीट और एनर्जी निकलती है, जिससे सबको एनर्जी मिल रही है पूरे आपके वर्ल्ड पे, अर्थ पे। नेक्स्ट आती है Nuclear fission रिएक्शन, यानी कि नाभिकीय विखंडन, यानी कि विखंडन का मतलब टूटना। यहाँ पे एक बड़ा न्यूक्लियाई टूट रहा है, यहाँ पे हीलियम का Atom क्या है वो टूट रहा है, यहाँ पे उल्टे हो रही है रिएक्शन, हीलियम टूट के दो हाइड्रोजन के Atom बना रहा है, दो हाइड्रोजन के Atom बना रहा है, इसकी वजह से हीट और एनर्जी निकल रही है। सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन सी होती है? ये Nuclear fusion रिएक्शन होती है, नाभिकीय संलयन क्रिया, नाभिकीय संलयन, और ये कम ताकतवर होती है। जो हमारे बम बनाए जाते हैं ना, एटॉमिक बम, देखो एटॉमिक बम, न्यूक्लियर बम जो होते हैं, एटॉमिक बम में यूज होती है आपकी nuclear fission reaction, nuclear fission reaction. लेकिन जो हाइड्रोजन बम होते हैं ना, हाइड्रोजन बम, उनमें आपका होता है Nuclear fission के बजाय Nuclear fusion रिएक्शन, ये वाली ऊपर वाली Nuclear fusion. इसलिए ज़्यादा ताकतवर कौन से बम होते हैं? हाइड्रोजन बम, क्योंकि इनमें Nuclear fusion, नाभिकीय संलयन क्रिया यूज होती है, नाभिकीय संलयन। और ये नाभिकीय संलयन जो Nuclear fusion रिएक्शन है, ये भाई साहब बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है, नाभिकीय संलयन रिएक्शन। और इसकी वजह से हाइड्रोजन बम सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं। अगर एक दो बम भी अगर किसी कंट्री पे गिरा दिए गए तो पूरी कंट्री को तबाह कर सकते हैं, समझ रहे हो, ये हाइड्रोजन बम, क्योंकि ये क्या है, इनसे जब ये गिरते हैं बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है, एनर्जी की वजह से लोगों की डेथ हो जाती है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये जब लोगों को जहाँ गिराया वहाँ लोगों को वहीं पे मारेगा, मान लो कुछ लोग बच भी गए ना वहाँ, तो ये रेडिएशन इन्वायरमेंट में घूमता रहेगा, उनकी हेल्थ पे एडवर्स इम्पैक्ट डालेगा, बुरा प्रभाव डालेगा, और उनके जो बच्चे पैदा होंगे ना, वो बच्चे भी भाई साहब आगे अपंग पैदा होंगे, डिसेबल पैदा होंगे, या कोई और परेशानी होगी, या जेनेटिक चेंज भी हो सकते हैं, बहुत सारे नुकसान हैं इनके। तो ये हमने बेसिक समझा किस तरह से न्यूक्लियर जो पावर प्लांट होते हैं उनमें दो तरीके से बिजली बनाई जा सकती है, Nuclear fusion और Nuclear Fission. और ये आपको एटॉमिक पावर प्लांट कहाँ कहाँ पे ये याद होना चाहिए। अभी जो न्यूज में आया ना, ये इस वजह से आया है क्योंकि प्रोटेस्ट की वजह से, कुडनकुलम Nuclear Power Plant है यहाँ पे प्रोटेस्ट की वजह से वो क्या हुआ है वो हम जानेंगे। पहले थोड़ा और बेसिक समझते हैं कि Nuclear Power Plant लगाने का जो प्रोसेस है हमारे इंडिया में किसने शुरू किया, ये भी भाई साहब पूछ लेते हैं। जो न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम है सबसे पहले लॉन्च किया था हमारे इंडिपेंडेंस के टाइम में, किसकी लीडरशिप में, होमी जहांगीर बाबा। ये होमी जहांगीर बाबा के नाम से एक एटॉमिक ये आपका वो भी बना हुआ है रिसर्च सेंटर भी, ये साइंटिस्ट थे होमी जहांगीर बाबा। तो इनकी लीडरशिप में, इनके नेतृत्व में हमारे इंडिया में नाभिकीय ऊर्जा प्रोग्राम चलाया गया था, स्टार्ट किया गया था न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम। और हमारे इंडिया में जो पहला ये पावर प्लांट बना था, न्यूक्लियर रिएक्टर बना था, पावर प्लांट नहीं न्यूक्लियर रिएक्टर, पावर प्लांट की बात नहीं हो रही है, एक पावर प्लांट में बहुत सारे न्यूक्लियर रिएक्टर हो सकते हैं, समझ रहे हो, नाभिकीय रिएक्टर बहुत सारे हो सकते हैं। तो पावर प्लांट का मतलब है ये कंपनी खोली एक Nuclear Power Plant की, ये हो गया Nuclear Power Plant, इसमें बिल्डिंग होंगी बहुत सारी और बिल्डिंग के अंदर न्यूक्लियर रिएक्टर होंगे जो बिजली बनाने के लिए काम करते हैं, एनर्जी बनाने के लिए काम करते हैं। तो ऐसा सबसे पहले न्यूक्लियर रिएक्टर जो हमारे इंडिया का था वो अप्सरा रिसर्च रिएक्टर था। ये नाम आपको याद होना चाहिए, ये मुंबई में सिचुएटेड है, मुंबई में। और देखो सिर्फ इंडिया का ही पहला नहीं था ये, ये पूरे एशिया का पहला था। जो एशिया महाद्वीप है भाई साहब, पूरा एशिया में बहुत सारी कंट्री आती हैं, आपको पता है, इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, रसिया, ये सारी कंट्री जो सेंट्रल एशियन कंट्री है, सारी कंट्री एशिया में आती हैं। तो पूरे एशिया में सबसे पहला अप्सरा रिसर्च रिएक्टर था, ये नाम आपको याद होना चाहिए। और देखो इन न्यूक्लियर रिएक्टर जो यूज होते हैं Nuclear Power Plant में, इनमें एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए क्या फ्यूल क्या यूज करते हैं, ईंधन। जैसे भाई साहब हम कोयले से बिजली बनाते हैं थर्मल पावर प्लांट में, थर्मल पावर प्लांट में हम बिजली बना रहे हैं, उसमें कोयला यूज करते हैं, कोल। ऐसे न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन सा फ्यूल यूज करते हैं, उसमें यूज करते हैं हम यूरेनियम। यूरेनियम आपको पता ही है भाई साहब, रेडियो एक्टिव मेटल है एक, रेडियो एक्टिव, ये रेडियो एक्टिव मिनरल है। रेडियो एक्टिव क्या होता है, Radioactivity क्या होती है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे लास्ट में, समझ रहे हो। तो यूरेनियम का जो अगर केमिस्ट्री की जो एलिमेंट टेबल होती है उसमें कौन सा स्थान है, 92, 92 इसका एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर, और इसका मास क्या है 235, समझ रहे हो। और 238 भी होता है एक का, वो Isotope होता है इसका, Isotope. और Isotope क्या होते हैं, Isotope ये होते हैं, जैसे मान लो भाई साहब ये हाइड्रोजन का Isotope देखे होंगे आपने, हाइड्रोजन ये तीन तरीके के होते हैं, हाइड्रोजन के तीन तरीके के। देखो ये हाइड्रोजन, ये ड्यूटीरियम और ये आपका ट्रिटियम, ट्रिटिनियम और ये ड्यूटीरियम बोलते हैं इस हाइड्रोजन का, जिसका मास टू है और जिसका मास थ्री है उसका ट्रिटिनियम। ये Isotope है हाइड्रोजन के। मतलब क्या हुआ, जिनका एटॉमिक नंबर सेम हो, एटॉमिक नंबर यहाँ पे लिखा जाता है नीचे, सबका सेम है एक एक एक, लेकिन उनका एटॉमिक मास डिफरेंस हो, यानी कि एटॉमिक मास है जो वो डिफरेंट हो, अलग अलग हो, एक दो तीन अलग है, समझ रहे हो। यानी कि ऐसे भी बोल सकते हैं क्योंकि जो एटॉमिक नंबर होता है इतने ही उसमें Proton होते हैं, Proton, समझ रहे हो, Proton इतने होते हैं। और Neutron कैसे निकालते हैं, एटॉमिक मास में से ये घटा देंगे एटॉमिक नंबर, ये एटॉमिक मास है भाई साहब ऊपर वाला और ये एटॉमिक नंबर है, समझ रहे हो, एटॉमिक नंबर। तो एटॉमिक मास में से ये घटा देंगे एटॉमिक नंबर, वो निकल जाएंगे proton, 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 neutron, electron तो आप जानते हो ना, थोड़ा सा समझा देता हूँ जल्दी से। देखो भाई साहब कोई भी मेटल है, कोई भी मेटल, जैसे आपके घर में लोहा होगा, लोहे को तोड़ दो, तोड़ते चले जाओ, ये लोहे की रॉड है, इसे तोड़ दो, बहुत ज़्यादा टुकड़े कर दो, इतने टुकड़े कर दो, इतना छोटा टुकड़ा कर दो कि उस छोटे टुकड़े से इसका अब ज़्यादा टुकड़े हो ही नहीं सकते। मान लो ये कण बच गया छोटा सा, ये लोहे का इस इतना छोटा है, ये तो मैंने बड़ा बना दिया, मान लो इतना छोटा है, ये पॉइंट है, ये मान लो ये पॉइंट है, ये इतने छोटे हैं, अब इससे ज़्यादा ये टूट ही नहीं सकते, टूट ही नहीं सकते, समझ रहे हो। तो ये मान लो ये है छोटा Atom, इसका उसे बोलते हैं Atom, Atom, Atom बोलेंगे उसे, कि ये इतना छोटा है कि ये अब इससे ज़्यादा टूट ही नहीं सकता। तो Atom क्या हो गया, smallest particle of any element which can not be further divided. मतलब किसी भी एलिमेंट का वो छोटे से छोटा पार्ट जिसको हम उससे आगे विभाजित नहीं कर सकते, उससे ज़्यादा नहीं तोड़ सकते, वो हो गया Atom. और Atom में ही होते हैं भाई साहब, ये Atom का अंदर होगा एक न्यूक्लियस, यानी कि सेंटर, केंद्र। आपने पढ़ा होगा ना सर्कल मैथ में, उसके अंदर सेंटर होता है। जैसे मान लो आपके घर है, आपकी चार दीवारी है, चार दीवारी के अंदर मान लो आपका घर गोल है, उसके अंदर सेंटर भी तो होगा, केंद्र बिंदु, मान लो बीच वाला पार्ट। ऐसी Atom का बीच वाला पार्ट क्या बोलेंगे उसे, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस ये सिंगुलर फॉर्म में, एक वचन में, और इसका बहुवचन क्या होगा, न्यूक्लियाई। इंग्लिश में पढ़ा होगा आपने, मान लो बहुत ज़्यादा Atom की हम बात कर रहे हैं, उनका न्यूक्लियस, तो उसे बोलते हैं न्यूक्लियाई ऑफ एटम्स, एटम्स और न्यूक्लियस ऑफ Atom. इतना बेसिक से इसलिए समझा रहा हूँ भाई साहब आर्ट वालों बच्चों के लिए। तो ये इसका Atom का जो बीच वाला पार्ट है, केंद्र बिंदु, वो हो गया न्यूक्लियस बोलते हैं उसे, नाभिक, नाभिक हिंदी में न्यूक्लियस।
अब जो इसके अंदर ना न्यूक्लियस के अंदर, ये न्यूक्लियस के अंदर, अब मान लो हम ये Atom था, ये Atom था और ये इसके अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं Proton और Neutron, ये Proton और Neutron होते हैं, और इसके बाहर चक्कर लगा रहा होता है Electron. Electron को ई से डिनोट कर दें, Proton को पी से, Neutron को एन से। Proton पे देखो पॉजिटिव चार्ज होता है, पॉजिटिव। Neutron पे कुछ भी चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल रहता है ये, न्यूट्रल, कुछ भी चार्ज नहीं होता, न्यूट्रल होता है। और Electron पे नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव, समझ गए। अब Isotope पढ़ रहे थे हम, Isotope, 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 Isotope में क्या हुआ कि जिसमें एटॉमिक नंबर सेम है, एटॉमिक मास डिफरेंट है, यानी कि एच वन और टू, ये ड्यूटीरियम, ये हाइड्रोजन का Isotope हो गया, ये वाला हाइड्रोजन का Isotope हो गया, समझ रहे हो। तो यानी कि इसमें ऐसे भी बोल सकते हैं कि Proton जिसमें सेम हो, नंबर ऑफ Proton सेम हो, लेकिन डिफरेंट Neutron हो, यानी कि डिफरेंट नंबर ऑफ Neutron हो। क्योंकि देखो इसमें तो एक में से एक घटाएंगे जीरो बचेगा Proton, इसमें से दो में से एक घटाएंगे तो इसमें एक Proton आएगा, इसमें से तीन में से एक घटाएंगे मास में से एटॉमिक नंबर, इसमें दो Neutron बचेंगे, समझ गए। तो इनमें different different number of neutron है, लेकिन Proton सेम है, क्योंकि जितना एटॉमिक नंबर होता है उतने ही Proton होते हैं, तो इनमें Proton सेम है। तो ये हो गया Isotope हाइड्रोजन के ये तीनों, समझ रहे हो। ऐसे यूरेनियम का Isotope होता है 238 मास नंबर वाला, वाला, इसका 235 वाला भी होता है, एक 238 वाला होता है यूरेनियम का Isotope. अब हमने समझा कि यूरेनियम यूज होता है फ्यूल की तरह, इनमें देखो प्लूटोनियम भी यूज हो सकता है, थोरियम भी यूज हो सकता है, लेकिन थोरियम का अबेंडेंट हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा पाया जाता है थोरियम। लेकिन थोरियम पाया जाता है केरल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। थोरियम का जो एटॉमिक मास है वो होता है, atomic number, sorry atomic number है 90 का। लेकिन हमारे इंडिया में इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि थोरियम को यूज कर सकें। हमारे पास ऐसे न्यूक्लियर रिएक्टर नहीं है जिसमें थोरियम को यूज किया जा सके एज ए फ्यूल, ईंधन की तरह। हमारे पास टेक्नोलॉजी यूरेनियम को यूज करने वाली है, लेकिन यूरेनियम हमारे इंडिया में होता नहीं है, बहुत ही कम मात्रा में होता है। हम उसे मंगाते हैं रसिया से, और सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है यूरेनियम? सबसे ज़्यादा होता है भाई साहब ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में, उसके बाद कजाकिस्तान में। रसिया के पास एक कंट्री है कजाकिस्तान, आपने पढ़ा होगा मैप पे बहुत बार दिखाया है मैंने। तो ये भाई साहब यूरेनियम रिजर्व हमारे इंडिया में बहुत ही कम है, स्मॉल नंबर पे। हम यूरेनियम इंपोर्ट पे डिपेंड हैं, हम आयात करते हैं, दूसरे देशों से मंगाते हैं अपने न्यूक्लियर पावर इंडस्ट्री के लिए। 1990 से हम रसिया से मंगा रहे हैं, रसिया हमारा मेजर सप्लायर है न्यूक्लियर फ्यूल के लिए, यूरेनियम के लिए। अभी रिसेंटली क्यों न्यूज में आया, हम क्यों पढ़ रहे हैं, अब वो स्टार्ट करते हैं। हमने बेसिक सारा पढ़ लिया, अब वो बेसिक में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। रिसेंटली इसलिए क्योंकि जो कुडनकुलम विलेज पंचायत है तमिलनाडु में भाई साहब, कुडनकुलम विलेज जहाँ पे ये खोला गया, ये दिखाया था ना मैंने कहाँ गया, ये यहाँ ऊपर होगा, ये भाई साहब ये वाला, ये कुडनकुलम यहाँ पे है ना, यहाँ पे कुडनकुलम विलेज है, गांव है, वहाँ पे ये रिएक्टर बनाए जा रहे हैं, छः रिएक्टर। यहाँ पे Nuclear Power Plant है, कुडनकुलम Nuclear Power Plant, और रसिया की मदद से बन रहा है ये।
यहाँ पे देखो इसकी पंचायत ने रेजोल्यूशन यानी कि पंचायत में एक फैसला सुना दिया, किसके अगेंस्ट, जो यहाँ पे ना एक तो पहले ये Nuclear Power Plant ये बन रहे हैं इसका ही विरोध करते हैं, ये ये विलेज इसका ही विरोध करते हैं। अब यहाँ पे एक और फैसिलिटी बनाई जा रही है Nuclear Power Plant के पास, away from reactor facility. Away from reactor facility क्या है उसके बारे में भी जानेंगे। पहले जानते हैं कि ये जो विलेजर हैं, गांव के लोग क्यों विरोध करते हैं, कुडनकुलम विलेज पंचायत है जो, या कुडनकुलम के लोग क्यों विरोध करते हैं, अपोज क्यों करते हैं कि यहाँ पे पावर प्लांट ना बने, क्योंकि ये तो फायदेमंद है भाई साहब, इससे बिजली बनाई जा सकती है, है कि नहीं, और इससे बहुत बड़ी मात्रा में पावर बनाई जा सकती है, समझ रहे हो। लेकिन क्यों क्यों विरोध कर रहे हैं ये, समझते हैं ये। देखो Nuclear Power Plant जब यहाँ पे बने थे कुडनकुलम पे, तो इसने जब गवर्नमेंट थी सेंट्रल गवर्नमेंट, उसने कुडनकुलम, कुडनकुलम पूरा लिख देता हूँ, कुडनकुलम, यहाँ पे जब पावर प्लांट बने थे, मतलब स्टार्टिंग किया था, तो यहाँ पे लोगों को, यहाँ पे विलेजर को ये कहा था कि हम आपको लगभग टेन थाउजेंड के लगभग जॉब देंगे, समझ गए। और यहाँ पे एक पेची पराई का डैम है, पेची पराई नाम का, पेची पराई डैम, ये डैम का नाम आपको याद होना चाहिए, बांध बना हुआ है यहाँ पे, पेची पराई डैम है, उससे हम यहाँ पे पानी की फैसिलिटी डेवलप करेंगे, गांव के लिए पानी आएगा, इरिगेशन के लिए, ड्रिंकिंग वाटर के लिए, मतलब सिंचाई के लिए, इरिगेशन, खेतों में पानी लगा सकें, खेतों में यूज कर सकें, और पीने के लिए भी, ड्रिंकिंग वाटर के लिए भी। तीसरी बात ये थी कि यहाँ पे क्या है भाई साहब, जब यहाँ पे कुडनकुलम Nuclear Power Plant बनेंगे तो यहाँ पे डेवलपमेंट भी तो होगा इस रीजन का, विकास भी होगा। लेकिन भाई साहब इन तीनों में से कुछ चीज़ें होती दिखाई नहीं दे रही वहाँ के लोगों को, समझ रहे हो। और मेन जो प्रॉब्लम है, मेन जो प्रॉब्लम है ये है सेफ्टी, कि भाई साहब न्यूक्लियर सेफ्टी, क्योंकि ये जो पावर प्लांट होते हैं आपको पता है इनमें क्या यूज होता है, इनमें रेडियो एक्टिव मिनरल होते हैं यूज, जैसे यूरेनियम क्या है, रेडियो एक्टिव मिनरल, और रेडियो एक्टिव मिनरल का क्या नुकसान होता है, बहुत नुकसान होता है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, थोड़ा तसल्ली रखो, बी पेशेंस। तो ये यहाँ पे सेफ्टी कंसर्न है, सेफ्टी की परेशानी है। क्या है सेफ्टी की परेशानी? देखो एक बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ था, चेरनोबिल डिजास्टर, अलग लेक्चर में हमने इसको पढ़ा हुआ है, चेरनोबिल डिजास्टर, ये यूक्रेन में हुआ था। यूक्रेन और रसिया का वार चल रहा है ना, जो यूक्रेन रसिया का, उसकी वजह से ये डिजास्टर हुआ था। यार मतलब यूक्रेन में एक जगह है चेरनोबिल, वहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्टर थे, वहाँ पे एक डिजास्टर हुआ था, संकट कि वहाँ पे क्या हुआ था, ये न्यूक्लियर रिएक्टर में भाई साहब सेफ्टी का कुछ कर रहे थे ये, तो उस कूलेंट वगैरह में जो कूलेंट का जो प्रोसेस होता है इसको ठंडा रखने के लिए, वो फेल हो गया था और इसमें आग लग गई थी। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा इंजरी हो गई थी और यहाँ पे लोगों को नुकसान हुआ था, डेथ भी हुई थी। ऐसा ही हुआ था फुकुशिमा में, फुकुशिमा जगह है जापान में, तो यहाँ पे फुकुशिमा में एक Nuclear Power Plant था, उसमें भी आग लग गई थी। ऐसी मतलब सेफ्टी कंसर्न की वजह से वहाँ पे परेशानी हुई थी। एक डिजास्टर हुआ था, देखो ये कब कब हुए थे, ये डेट भी आपको याद रखनी है। चेरनोबिल हुआ था 1986 में और फुकुशिमा हुआ था 2011 में।
तो ऐसा अगर मान लो यहाँ पे डिजास्टर हो गया तो इन लोगों की तो जान चली जाएगी ना कुडनकुलम में, जो हमारे तमिलनाडु में है, समझ रहे हो, जो हमारे देश में तमिलनाडु में है, तो इनको ये भी परेशानी है। ऐसे डिजास्टर साउथ कोरिया में भी हुए हैं। साउथ कोरिया कंट्री है ना, जापान के पास हरनुल नाम का ऐसे कुछ नाम का प्लेस है, वो प्लेस आपको याद करने की जरूरत नहीं है, साउथ कोरिया याद रखो। और भी कई जगह हुए हैं, लेकिन दो सबसे बड़े डिजास्टर जो हैं ये संकट आए हैं चर्नोबिल के और फुकुशिमा के, ये आपको याद होने चाहिए। चर्नोबिल यूक्रेन में, फुकुशिमा जापान में। तो इसलिए लोग विरोध करते हैं इसका कि भाई साहब हमें यहाँ पे नहीं बनवाने, यहाँ पे मत बनाओ, लेकिन गवर्नमेंट तो बना रही है भाई साहब। इसकी वजह से यहाँ पे ना केवल जो छः रिएक्टर बनाए जा रहे हैं, केवल दो रिएक्टर ही अभी ऑपरेशनल है, आगे चार को ऑपरेशनल नहीं किया जा रहा क्योंकि विलेजर जो यहाँ पे ग्रामीण लोग रहते हैं वो विरोध करते हैं इसका, समझ रहे हो। अभी जो विरोध कर रहे हैं किसका कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अवे फ्रॉम Nuclear Facility बनाई जा रही है Nuclear Power Plant के पास, प्रोजेक्ट के पास। किस लिए, ये देखो, ताकि न्यूक्लियर वेस्ट जो निकलता है ना, न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं उनसे कुछ वेस्ट बच बचता है ना, मान लो सब जैसे यूरेनियम यूज हुआ, यूरेनियम सारा का सारा फ्यूल यूज नहीं हुआ, उसके बाद जो एक वेस्ट बच जाएगा, वेस्ट मतलब जो कूड़ा करकट जो बाद में बच गया आपका, समझ रहे हो, न्यूक्लियर वेस्ट, उसको स्टोर करने के लिए ये मान लो एक फैसिलिटी बना दी, एक, एक एरिया बना दिया, वहाँ पे बिल्डिंग बना दी, अवे फ्रॉम रिएक्टर फैसिलिटी बोलते हैं उसको। अवे फ्रॉम रिएक्टर फैसिलिटी क्यों बोलते हैं उसके बारे में भी जानेंगे। इससे पहले देखो स्टेट गवर्नमेंट ने भी, तमिलनाडु ने भी जो ये कंस्ट्रक्शन बनाई जा रही है away from facility, away from facility, away from reactor facility, इसका विरोध स्टेट गवर्नमेंट ने भी किया था तमिलनाडु ने, और अब ये विलेजर भी कर रहे हैं। विलेज पंचायत ने कहा कि जो ये अवे फ्रॉम रिएक्टर साइट बनाई जा रही है, जगह बनाई जा रही है, साइट का मतलब जगह, इनकी वजह से रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन होगा, जिसकी वजह से Radioactivity निकलेगी, इनसे Radioactivity निकलेगी। Radioactivity क्या है जानेंगे, थोड़ा पेशेंस रखो आप। Radioactivity निकलती है ना, उसका नुकसान ये होता है कि उससे ग्राउंड वाटर स्पॉइल हो जाता है, यानी कि जो ग्राउंड वाटर है हमारा, ज़मीन में पानी है, उसको नुकसान हो जाता है, पॉल्यूटेड हो जाता है, पीने योग्य नहीं रहता। जो अभी ड्रिंकिंग वाटर और इरिगेशन, सिंचाई के लिए खेतों में पानी लगाने के लिए यूज होता है या पीने के लिए, वो पीने योग्य भी नहीं रहेगा, नुकसान होगा उससे, ह्यूमन की हेल्थ पे प्रभाव पड़ेगा, मानव की शरीर पे भी प्रभाव पड़ेगा उसका, विपरीत प्रभाव, बुरा प्रभाव। तो ये क्या है, ये A F R away from reactor site क्या होती है? देखो ये ऐसी जो न्यूक्लियर फ्यूल होता है ना, न्यूक्लियर फ्यूल जैसे यूरेनियम न्यूक्लियर फ्यूल यूज होता है, ऐसे पावर प्लांट में ना, Nuclear Power Plant में दो तरह की स्टोरेज फैसिलिटी बनाते हैं हम। Nuclear Power Plant है, मान लो ये Nuclear Power Plant है, ये वाला पूरा, यहाँ अंदर बिल्डिंग बनी हुई है, ये ग्राउंड है, मान लो पूरा दिखाता हूँ, देखो ये Nuclear Power Plant है, यहाँ पे बिल्डिंग बनी हुई है इतने एरिया में, और ये पूरा ग्राउंड है, ये वाला, ये जो आपको ब्लू पेन से दिखाई दे रहा है ये पूरा ग्राउंड है, और ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये पूरा पार्ट पे बिल्डिंग बनी हुई है, ये पूरा बाउंड्री बाहर की जो Nuclear Power Plant की है। अब दो तरीके की फैसिलिटी होती है, एक फैसिलिटी तो होती है भाई साहब ये जो रिएक्टर बिल्डिंग है, सर्विस बिल्डिंग है, उसके अंदर अंदर बनी होती है फैसिलिटी कि न्यूक्लियर फ्यूल को वहाँ पे जमा करके रख सकें स्टोरेज, उसको बोलते हैं स्पेंट फ्यूल स्टोरेज पुल या स्पेंट फ्यूल स्टोरेज बे। क्योंकि ये कहाँ पे बनी रहेगी, जो ये बिल्डिंग बनी हुई थी ना, बिल्डिंग ये वाली ऊपर वाली बिल्डिंग बनी हुई थी, इस बिल्डिंग के अंदर ही है जहाँ पे न्यूक्लियर रिएक्टर है उसके पास ही। और एक होती है उसके ग्राउंड में, जैसे न्यूक्लियर जो पावर प्लांट है इसका ग्राउंड है ये ब्लू वाला, इसके ग्राउंड में बनी होगी, यानी कि न्यूक्लियर रिएक्टर जो बिल्डिंग है उससे दूर थोड़ा, लेकिन होती है Nuclear Power Plant की जो बाउंड्री है उसके अंदर ही होती है। तो उससे जो दो दूर होती है न्यूक्लियर रिएक्टर से, उसे बोलते हैं away from reactor spent fuel storage facility, shortcut में बोल देते हैं A F R facility, away from reactor facility. लेकिन जो Nuclear Power Plant के प्रीमाइसिस यानी कि जितना वो बाउंड्री है उस बाउंड्री के अंदर ही रहती है, लेकिन बिल्डिंग के अंदर नहीं रहती। तो दो तरह की फैसिलिटी होती है, जो स्पेंट फ्यूल स्टोरेज पुल होता है फैसिलिटी न्यूक्लियर बिल्डिंग के जो अंदर रहती है, इनसाइड द रिएक्टर बिल्डिंग, उसकी लिमिटेड कैपेसिटी होती है, एक सीमित तक ही वो फ्यूल को स्टोरेज करके रख सकता है, जमा करके रख सकता है। यानी कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर में इमीडिएटली चाहिए पावर प्रोड्यूस करने के लिए उतनी फैसिलिटी रहता है। तो ये न्यूक्लियर फ्यूल को, मतलब न्यूक्लियर फ्यूल जो है ये यहाँ पे स्टोरेज रहता है इस फैसिलिटी में, ताकि इसे अगर न्यूक्लियर रिएक्टर में फ्यूल की ज़रूरत हो दोबारा से जल्दी से रीफ्यूल किया जा सके। लेकिन जो फ्यूल है, ये फ्यूल जो इसमें यूरेनियम वगैरह जमा करके रखते हैं, ये देखो कुछ समय तक इनिशियली कुछ समय तक रखा जाता है यहाँ पे, कुछ समय तक ये कूल रहता है, कूल रहता है यानी कि ठंडा रहता है, यहाँ पे रखा रहता है। लेकिन भाई साहब यहाँ पे थोड़ी बहुत ही फैसिलिटी रहती है जमा करने की, ज़्यादा मात्रा में away from reactor spent fuel storage facility पे रहती है। ये बिल्कुल सेम रहता है, बस इसकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है ए एफ आर में जितना हम फ्यूल जमा करके रखते हैं, कैपेसिटी ज़्यादा होती है। लेकिन बात ये है, अब ये फैसिलिटी तो यहाँ पे है, अब इसमें फ्यूल जमा करके रखेंगे यूरेनियम वगैरह, और यूरेनियम क्या है, radioactive mineral, radioactive mineral, और इससे radioactivity जनरेट होगी, radioactivity निकलेगी। radioactivity मतलब वेव्स निकलती हैं इससे, वेव्स लहरें वगैरह निकलती हैं, जिनकी वजह से वाटर पॉल्यूटेड हो जाता है, इरिगेशन के लिए भी काम नहीं आता, ड्रिंकिंग वाटर के लिए भी काम नहीं आता, और लोगों की हेल्थ पे भी बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए ये लोग विरोध कर रहे हैं कि ये अवे फ्रॉम रिएक्टर फैसिलिटी ना बनाए यहाँ पे कुडनकुलम में। समझ गए क्यों विरोध कर रहे हैं। अब आते हैं इस पे कि यूनियन गवर्नमेंट है वो क्या आर्गूमेंट दे रही है। वो भी तो अपनी सफाई में कहेगी सेंट्रल गवर्नमेंट कि भाई साहब हम इन्हें बना रहे हैं, इनका नुकसान नहीं है, उस वो भी तो देगी अपने बिहाफ में आर्गूमेंट। वो क्या कह रही है, वो कह रही है देखो जो कुडनकुलम में ये A F R away from reactor facility बनाई जा रही है एक और दो नंबर पे, जो कुडनकुलम न्यूक्लियर रिएक्टर है तो ही अभी वहाँ पे ऑपरेशनल है, बाकी के नहीं ऑपरेशनल है, यानी कि काम नहीं कर रहे। क्यों? विलेजर विरोध कर रहे हैं उसका।
तो ये स्टोरेज फैसिलिटी बनाई जा रही है, ये स्पेंट फ्यूल फैसिलिटी है यहाँ पे अभी एक और दो पे, लेकिन ये न्यूक्लियर वेस्ट को स्टोरेज नहीं करता। जैसा क्या है, लोग मान रहे हैं कि न्यूक्लियर वेस्ट को यहाँ पे स्टोरेज किया जाएगा, लेकिन न्यूक्लियर जो वेस्ट निकल रहा है ना उसकी वजह से ज़्यादा रे-, Radioactivity जनरेट होती है न्यूक्लियर वेस्ट की वजह से। लेकिन गवर्नमेंट का कहना यह है कि हम स्टोरेज केवल फ्यूल को स्टोरेज करने के लिए बना रहे हैं, स्पेंट फ्यूल को जो यूज होगा, यानी कि जो उसमें यूज होगा, जैसे यूरेनियम यूज होगा उसको स्टोर करने के लिए, बल्कि जो यूरेनियम यूज किया न्यूक्लियर रिएक्टर में उसके बाद जो कूड़ा करकट वेस्ट बचा उसको स्टोरेज करने के लिए हम फैसिलिटी नहीं बना रहे। और जो अधिकतर ज़्यादा नुकसान होता है ना न्यूक्लियर वेस्ट को स्टोरेज जहाँ पे करके रखते हैं उसकी वजह से होता है। तो गवर्नमेंट का कहना ये है। दूसरी बात ये कह रही है गवर्नमेंट, देखो कि इनका ना इतना कोई एडवर्स इम्पैक्ट नहीं होता ऐसी फैसिलिटी का, ना किसी पर्सनल पे, कर्मचारी पे, ना पब्लिक पे, जनता पे और ना ही इन्वायरमेंट में। ऐसा कहना है गवर्नमेंट का कि जो ये डिज़ाइन बनाए जा रहे हैं इनका कोई भी ऐसा विपरीत प्रभाव नहीं होगा, क्योंकि सिक्योरिटी के लिए सारा जो फैसिलिटी है वो डेवलप की गई है यहाँ पे। तीसरा कहना ये है कि जो रेडिएशन डोज है, मतलब इनसे जो रेडिएशन निकलती है ना, जो Radioactivity जनरेट होती है अवे फ्रॉम रिएक्टर फैसिलिटी से, वो बिल्कुल नेग्लिजिबल है, मतलब बिल्कुल ना के बराबर है। अगर हम देखें जो नेचुरली रेडिएशन निकलती है ना, यूरेनियम, मान लो कहीं पे यूरेनियम की खदान है, मान लो पृथ्वी से खोद के यूरेनियम निकाला या थोरियम निकाला, रेडियो एक्टिव मिनरल, उनसे जो नेचुरली नेचर से जो मिल रही है यूरेनियम और उनसे जो Radioactivity जनरेट होती है उनके अपेक्षा में तो भाई साहब बहुत ही कम रेडिएशन निकलती है, ना के बराबर, ऐसा गवर्नमेंट का कहना है। समझ रहे हो? देखो ये आर्गूमेंट आप मेंस के आंसर में लिखने में दोगे, और अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया कि गवर्नमेंट क्यों बनाना चाह रही है जब विलेज विलेजर विरोध कर रहे हैं कि इसकी फैसिलिटी से ये ये नुकसान होता है, Radioactivity निकलती है उससे नुकसान होता है ह्यूमन हेल्थ पे, ग्राउंड वाटर पॉल्यूटेड हो जाता है, तो गवर्नमेंट फिर भी क्यों बना रही है, तो आपको वहाँ आंसर ये देने पड़ेंगे जो गवर्नमेंट ने ये बोला है। समझ रहे हो? चौथा आंसर गवर्नमेंट का ये है कि ऐसे प्लांट जो ऐसे अवे फ्रॉम रिएक्टर साइट जो हमने बनाने जा रहे हैं कुडनकुलम में, वो ऑलरेडी बना चुके हैं तारापुर में। तारापुर कहाँ पे? महाराष्ट्र में। और रावत भाटा साइट है जो वहाँ पे बना चुके हैं, तो वहाँ पे ऑलरेडी बने हुए हैं और काफ़ी सालों से ऑपरेशन में, ऑपरेशनल में है, यानी कि चल रहे हैं वहाँ पे, लेकिन उनसे कोई नुकसान नहीं हुआ अभी तक, ऐसा गवर्नमेंट का कहना, ये आर्गूमेंट दिए। तो ये बात पूरी हुई भाई साहब न्यूक्लियर वेस्ट की, न्यूक्लियर रिएक्टर की पावर जनरेट कितनी होती है, क्या क्या नुकसान है, सारा कुछ Radioactivity, मतलब Radioactivity के बारे में तो अभी पढ़ना है, और ये इससे क्या नुकसान होता है और विलेजर क्यों विरोध कर रहे हैं। अब आते हैं Radioactivity पे। Radioactivity क्या है और इससे क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, क्या है ये।
Radioactivity एक फिनोना, फिनोमिना है, फिनोमिनन। देखो फिनोमिनन सिंगुलर वचन है, सिंगुलर मतलब एक वचन है, सिंगुलर फॉर्म है। बहुवचन में लिखा जाएगा ना तो ये ओ एन को हटा देते हैं, ओ एन की जगह पे ए लिख देते हैं, मतलब फिनोमिना। जैसे आप एक पर्सन है, एक आदमी, पर्सन लिखोगे और बहुवचन बनाना तो उसमें एस लगा दोगे। ऐसी आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा भाई साहब, आपकी इंग्लिश कमज़ोर है तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ। तो फिनोमिनन एक प्रोसेस है, Radioactivity Radioactivity एक प्रोसेस है, फिनोमिना है। कैसा प्रोसेस है? ये प्रोसेस है इमिशन होने का। इमिशन मतलब निकलना इससे, स्पॉन्टेनियस का मतलब है लगातार, कंटिन्यूअसली इससे इमिशन होता रहता है। किसका इमिशन होता है? पार्टिकल का, वेव्स का, लहर निकलती रहती है इससे। कैसी लहर? कुछ सम एलिमेंट होते हैं जिनका अनस्टेबल न्यूक्लियाई होते हैं। न्यूक्लियाई ऊपर मैंने बताया था स्टार्टिंग में, न्यूक्लियस की प्लूरल फॉर्म है, मतलब कुछ Atom ऐसे होते हैं एलिमेंट के, उनके न्यूक्लियस से कुछ पार्टिकल वेव्स वगैरह निकलती रहती हैं। समझ रहे हो? आपको नंगी आंखों से भाई साहब वो वेव्स नहीं दिखाई देंगी। जैसे आपके घरों में लोहा पड़ा हुआ है, आयरन, उससे ऐसे Radioactivity Radioactivity नहीं निकलती, वेव्स नहीं निकलती, क्योंकि वो रेडियो एक्टिव मिनरल नहीं है। अगर आपके घर में यूरेनियम डाल दिया जाए तो वो भाई साहब नुकसानदायक होगा, क्योंकि रेडियो एक्टिव मिनरल है ये, इससे वेव्स लहरें निकलती रहती हैं, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट आसपास का प्रदूषित हो जाएगा। फिर आप कहोगे कि भाई साहब इसे तो हम निकालते हैं यूरेनियम को नेचर से ही, अर्थ से ही, वहाँ नुकसान क्यों नहीं होता? भाई साहब अर्थ के अंदर दबा होता है ना, समझ रहे हो बात, दबा होता है ये, हम खोद के निकालते हैं, माइनिंग करते हैं इसकी, खदानें खोद के निकालते हैं इसे। हमारे इंडिया में तो बहुत ही कम मिलता है। और तीन तरह की रेडियो एक्टिव इमिशन होता है इससे, यानी कि तीन तरह के वेव्स, लहरें निकलती हैं। कैसी? Alpha, beta, gamma. Alpha particle जो होते हैं जनरली बोलते हैं हीलियम को ही। हीलियम जो होता है ना, ऊपर हमने डिस्कस किया टू फोर जिसका होता है, two atomic number four atomic mass, ये निकलता है, ये पॉजिटिवली चार्ज होता है हीलियम। और बेट, बीटा पार्टिकल निकलता है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, यानी Electron निकलते हैं इससे, Electron को ही बोलते हैं बीटा पार्टिकल, ये समझ लो। और गामा रेज निकलती हैं, ये सबसे ज़्यादा पावरफुल होती हैं गामा रेज, ये न्यूट्रल होती हैं, इस पर कोई चार्ज नहीं होता गामा रेज पे, ना नेगेटिव ना पॉजिटिव। ये न्यूट्रल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन भी बोलते हैं गामा रेज को। जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है नेचुरली हमारे इंडिया में, मतलब हमारे इंडिया में क्या पूरी अर्थ क्रस्ट पे जो पाए जाते हैं। अर्थ, अर्थ क्रस्ट का मतलब क्या है? देखो अर्थ को ज्योग्राफर ने तीन लेयर में बांटा हुआ है। अंदर का पार्ट है कोर, सी ओ आर ई, और ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा ऊपर बीच वाला पार्ट है mantle, mantle M A N T L E, और सबसे ऊपर वाला पार्ट है क्रस्ट, भूपर्पटी हिंदी में बोलते हैं क्रस्ट, सबसे ऊपर वाला पार्ट। और आपको पता ही होगा अर्थ की रेडियस कितनी है, लगभग है six eight seven zero kilometre, ये अर्थ की रेडियस इतनी किलोमीटर है, 6870 किलोमीटर। तो ऊपर वाला पार्ट अर्थ का, अर्थ क्रस्ट में ये पाए जाते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट। नेचुरली जो पाए जाते हैं ना, naturally occurring radioactive mineral material, यानी कि जिनसे नेचुरली रेडियो एक्टिव मटेरियल निकलता रहता है, radioactivity निकलती रहती है प्रकृति में जो पाए जाते हैं वो हैं यूरेनियम, थोरियम और एक्टिनियम, ये पाए जाते हैं। ये वाटर रिसोर्सेज को कंटेमिनेट कर देते हैं, कंटेमिनेट मतलब प्रदूषित कर देते हैं। जो स्मॉल अमाउंट रेडिएशन है वो नेचर में तो पाया जाता है, ये स्मॉल अमाउंट में पाया जाता है, यानी कि इनसे इतना ज़्यादा रेडियो एक्टिव मिनरल ये जो ये है, इतनी radioactivity नहीं निकलती, वेस्ट नहीं निकलती जो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सके। लेकिन अगर इनकी क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ा दी जाए, एक्सटेंडेड अमाउंट कर दिया जाए, तो ये रेडिएशन अगर एक्सटेंडेड अमाउंट में निकलेगी, ज़्यादा अमाउंट में, तो फिर भाई साहब ह्यूमन हेल्थ के लिए भी ये नुकसानदायक है, हार्मफुल है। जो radioactivity है उसकी यूनिट क्या है, इकाई क्या है, किस में मापा जाता है। जैसे मान लो आप ये ए जगह है, ए से आप बी जगह पे जा रहे हो तो नापते हैं ना कि कितने किलोमीटर गए आप, यूनिट है। ऐसी radioactivity radioactivity की भी एसआई यूनिट है, यूनिट है, इकाई है। इसको या तो बेकेरल में लिखते हैं, बेकुरल, बेकुरल या क्यूरी में। मैडम क्यूरी थी जिन्होंने इसको डिस्कवर किया था, उनके नाम पे यूनिट रखी हुई है इसकी, क्यूरी और या बेक्यूरल, ये दोनों पूछ लेते हैं भाई साहब एग्जाम में, ये याद रखनी है, ब्यूकेरल या क्यूरी में इसको मापते हैं। और जो रेडिएशन इनसे निकलती है radioactivity, यानी कि कितनी क्वांटिटी में निकली, उस क्वांटिटी को नापते हैं सिवर्ट में। सिवर्ट में यूनिट याद रखनी है, यानी कि सिवर्ट यूनिट किसकी है कि रेडिएशन कितनी मात्रा में निकली उसकी क्वांटिटी को नापने के लिए सिवर्ट में। और ह्यूमन टिश्यू ने यानी कि मानव के टिश्यू ने कितना एब्जॉर्ब किया, ये सिवर्ट यूनिट से नापते हैं उसको। अब radioactivity के सोर्स क्या क्या हैं वो देख लेते हैं। दो तरीके के सोर्स हैं, एक तो नेचुरल यानी कि प्रकृति में जो मिनरल पाए जाते हैं उनकी वजह से radioactivity इन्वायरमेंट में निकलती है, रिलीज होती है। और एक एंथ्रोपोजेनिक, एंथ्रोपोजेनिक का मतलब होता है मैन मेड, कि मानव के द्वारा ऐसे कौन से प्रोसेस किए जा रहे हैं जिनकी वजह से radioactivity निकल रही है इन्वायरमेंट में, एटमॉस्फेयर में, पर्यावरण में या वातावरण में। नेचुरल है पहला तो यही, हमने ऊपर देखा तीन एलिमेंट पाए जाते हैं, यूरेनियम, थोरियम और एक्टिनियम, समझ रहे हो। और एक ये भी है कि रेडियम, रेडियम एक्वाटिक सिस्टम में पाया जाता है, ये ग्राउंड वाटर में पेनिट्रेट हो जाता है। ये रेडियम जो क्या है, जो एक्वाटिक सिस्टम मतलब पानी वाले कोई भी सिस्टम हो सकता है उसमें पाया जाता है, लेकिन ये ग्राउंड वाटर में पेनिट्रेट हो जाता है, यानी कि ग्राउंड वाटर में अंदर घुस जाता है ये अर्थ के अंदर। किस तरीके से? एक्विफर रॉक डिजोल्यूशन की वजह से। मान लो चट्टानों में दरारें पड़ गई, उसके थ्रू चला जाएगा। या मान लो यूरेनियम और थोरियम है ना, यूरेनियम थोरियम, टी एच मतलब थोरियम, यू मतलब यूरेनियम, ये इनका एटॉमिक मास है 238 और इसका 232।
ये अगर डिके होंगे इनकी वजह से भी रेडियम प्रोड्यूस हो जाता है, रेडियम बन जाता है। अगर प्रोसेस का डीजॉर्प्शन हो गया इसकी वजह से भी हो जाता है। तो रेडियम देखो एक रेडियो न्यूक्लियाइड है जो डिके की वजह से भी बन सकता है। थोरियम और यूरेनियम का डिके हो जाए, ये टूट जाए, थोरियम यूरेनियम टूटते चले जाएं नेचर में, तो रेडियम भी बन जाता है इन्वायरमेंट में इनकी वजह से। और Radioactivity किससे निकलती है? मैग्मा से। अर्थ के अंदर से जो आता है ना मैग्मा, लावा बोलते हैं, बाहर निकल जाता है मैग्मा जब तक अंदर रहता है अर्थ के, तो मैग्मा बाहर आता है, उसकी वजह से भी रेडियो एक्टिव गैसेज निकलती हैं इन्वायरमेंट में। सॉइल सेडिमेंट से भी देखो रेडिएशन क्या है, ये सॉइल में भी रह जाती हैं, फिर सॉइल से भी निकलती रहती हैं और ग्राउंड वाटर को पॉल्यूटेड कर सकती हैं, ये सरफेस वाटर को भी। एक है atmospheric deposition of cosmogenic radio nuclide. जो कॉस्मोजेनिक रेडियो न्यूक्लियाइड होते हैं ना, ये बोलते हैं Isotope को ही। ये देखो यहाँ पे ये Isotope भी होते हैं, रेडियो एक्टिव Isotope. और Isotope क्या होते हैं, हमने ऊपर डिस्कस किया ना, हाइड्रोजन का Isotope डिस्कस किया था, atomic number same atomic mass different, यानी कि नंबर ऑफ Proton सेम हो जिसके और neutron, number of neutron different हो, उसको बोलते हैं Isotope. रहता एक ही एलिमेंट है, जैसे हाइड्रोजन का देखा था हमने one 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 two one three, समझ रहे हो। तो ये cosmogenic radio radio nuclide radioactive isotope ही होते हैं जो नेचुरल प्रोसेस के द्वारा प्रोड्यूस होते हैं, पैदा होते हैं, अर्थ सिस्टम के अंदर ही डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। इनकी वजह से भी Radioactivity निकलती है, सरफेस वाटर को जो नुकसान पहुंचा सकती है। अब आते हैं एंथ्रोपोजेनिक, यानी कि मानव के द्वारा, ह्यूमन के द्वारा, किस प्रोसेस के द्वारा जो ह्यूमन ने बनाए हैं जिनकी वजह से Radioactivity निकलती है। न्यूक्लियर रिएक्टर और न्यूक्लियर वारहेड। न्यूक्लियर रिएक्टर तो हमने ऊपर पढ़े भाई साहब, न्यूक्लियर पावर बनाने के लिए यूज होते हैं। और न्यूक्लियर वारहेड मतलब, न्यूक्लियर वारहेड का मतलब न्यूक्लियर बम बनाते हैं ना, एटॉमिक बम, हाइड्रोजन बम, उनकी वजह से भी निकलती है भाई साहब ये Radioactivity. और न्यूक्लियर रिएक्टर क्या करते हैं, रेडियो Isotope प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कोबाल्ट 60 हो गया, इरिडियम 192 हो गया, इनकी वजह से गामा रेडिएशन निकलती है, गामा रेडिएशन। और देखो इनका सिर्फ नुकसान ही नहीं होता गामा रेडिएशन का, फ़ायदा होता है। जैसे इनको कैंसर थेरेपी में भी यूज करते हैं, कैंसर को ठीक करने के लिए। जैसे बॉडी के अंदर कैंसर रहता है, कैंसर सेल को मारने के लिए गामा रेज वहाँ पे डालते हैं बॉडी के अंदर, ताकि वो कैंसर सेल मर जाएं। तो गामा रेडिएशन थेरेपी के लिए भी यूज होते हैं, रेडियोथेरेपी के लिए भी, इंडस्ट्री में भी यूज होते हैं गामा रेज, फ़ायदा भी है इनका। न्यूक्लियर पावर जो प्लांट है उनसे निकलती है। अगर मान लो कोस्टल रीजन में, हमारे इंडिया के जो कोस्टल रीजन है, समुद्र तट के पास रीजन क्षेत्र है, वहाँ पे Nuclear Power Plant लगे होते हैं, उनसे की वजह से क्या होता है, मैरीन वाटर कंटेमिनेट हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे जो रेडियोलॉजिकल जो आपके कंटेमिनेंट्स हैं, प्रदूषक तत्व हैं, वो समुद्र के पानी में छोड़ दिए जाते हैं, इनकी वजह से समुद्र का पानी भी प्रदूषित हो जाता है।
ये जो वाटर है इनके कूलेंट में भी यूज होता है। जो कूलेंट होता है ना रेडियो, ये आपका न्यूक्लियर रिएक्टर का, उसके कूलेंट में वाटर यूज करते हैं ताकि न्यूक्लियर रिएक्टर जो गर्म ना हो, ठंडा रहे। अगर ज़्यादा गर्म हो जाता है तो भाई साहब ब्लास्ट भी हो सकता है, डिस्ट्रॉय हो सकता है, नष्ट हो सकता है, आग लग सकती है। तो कूलेंट की तरह वाटर यूज करते हैं पावर हाउस वगैरह में, न्यूक्लियर रिएक्टर में। लेकिन वो वाटर क्या है, प्रदूषित हो जाता है और वाटर बहुत बड़ी मात्रा में यूज होता है तो वो वाटर भी प्रदूषित हो जाता है, इसकी वजह से भी भाई साहब नुकसान है। एक रेडियो एक्टिव वेस्ट को डंप करते हैं ना, मान लो कहीं पे खोद के दाब दिया, उसकी वजह से भी पॉल्यूशन हो जाता है, ये वाटर पॉल्यूशन करता है। इससे क्या है, जैसे न्यूक्लियर वीपन्स है, एक्सरे है, एमआरआई होता है जो एमआरआई मेडिकल इक्विपमेंट में, इनमें क्या है ह्यूमन बींग्स जब के पास जब ये कराते हैं ना तो इनकी वजह से भी रेडियो एक्टिव वेस्ट के संपर्क में आता है ह्यूमन, ह्यूमन हेल्थ पे भी नुकसान पड़ सकता है। जैसे एक्सरे है, एक्सरे भाई साहब देखा होगा आपने, कभी मेट्रो में जाते हो, मेट्रो में अपना बैग वैग डालते हो, एक्सरे मशीन जो होती है, अगर बहुत बड़ी मात्रा में ह्यूमन की बॉडी पे डाली जाए ना एक्सरे, तो नुकसान पहुंचा सकती है ह्यूमन बॉडी को, समझ रहे हो। नेक्स्ट है माइनिंग से। अब माइनिंग वही खदानें, जब थोरियम यूरेनियम को अर्थ से खोद के निकालते हैं तो इनकी वजह से भी ग्राउंड वाटर पॉल्यूटेड हो जाता है। न्यूक्लियर एक्सीडेंट, न्यूक्लियर एक्सीडेंट वही जैसे न्यूक्लियर सबमरीन एक्सीडेंट हो जाए, जो नाव के पनडुब्बी होते हैं ना समुद्र के अंदर, अगर वो डिस्ट्रॉय हो जाए, फूट जाए, उनकी वजह से भी भाई साहब रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन होता है। नेक्स्ट है कि रॉक फ्लैट प्लांट, मतलब रॉकी फ्लैट प्लांट का मतलब जो अर्थ पे प्लांट बने हुए हैं न्यूक्लियर रिएक्टर के, Nuclear Power Plant बने हुए हैं। जैसे हमने ऊपर डिस्कस किया था ना, फुकुशिमा में डिजास्टर हुआ था, एक चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ था, एक कोलोराडो में भी हुआ था, ये डिजास्टर है, कुछ न्यूक्लियर एक्सीडेंट हुए थे, तो ये भी नुकसान है भाई साहब कि डिजास्टर हो जाएगा तो बहुत सारे लोग तो मारे जाएंगे इनकी वजह से। अब पढ़ते हैं रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन से ह्यूमन हेल्थ पे कौन-कौन से प्रभाव पड़ते हैं। एक तो है रेडिएशन सिंड्रोम। रेडिएशन सिंड्रोम हो जाता है, ह्यूमन टिश्यू क्या है, जब रेडिएशन एब्जॉर्ब करते हैं पॉल्यूटेड वाटर से या फूड से, फूड से, तो इनकी वजह से रेडियो एक्टिव रेडिएशन की वजह से रेडिएशन सिंड्रोम हो जाता है, यानी कि उनकी जो स्किन है, बॉडी की स्किन है, ह्यूमन की स्किन है, त्वचा, उसको नुकसान होता है, इंजरी हो जाती है, डर्मल रेडिएशन इंजरी हो जाती है अगर रेडिएशन की हाई डोज ह्यूमन पे पड़े तो। नेक्स्ट है डिसऑर्डर इन ह्यूमन फिजियोलॉजी। देखो कैंसर भी हो सकता है इससे, ल्यूकेमिया की बीमारी भी हो सकती है अगर ज़्यादा रेडिएशन के संपर्क में आए ह्यूमन। जेनेटिक म्यूटेशन भी हो सकता है, कैटरेक्ट भी हो सकता है, रतौंधी नाम का रोग, यानी कि आंखों से दिखना भी बंद हो सकता है। म्यूटेशन और स्ट्रक्चरल अल्ट्रेशन भी हो सकता है। म्यूटेशन का मतलब है कि जीन में चेंज हो सकता है या मेल स्पर्म सेल में, फीमेल एग सेल में चेंज हो सकता है, डीएनए में भी चेंज हो सकता है। इसके बाद ये जो चेंज हुआ है उनके बच्चों में भी जा सकता है, जो बच्चे पैदा होंगे, ऑफ स्प्रिंग, ऑफ स्प्रिंग मतलब बच्चे पैदा होंगे, तो डीएनए में भी चेंज हो सकता है।
यानी कि डीएनए में जब चेंज होगा तो हेयरडाटरी डिसऑर्डर हो जाएगा, यानी कि पूरी नस्ली बदल जाएगी ह्यूमन की, समझ रहे हो इससे। और प्रीमेच्योर डेथ तो हो ही सकती है, मृत्यु हो सकती है, मेंटल इलनेस भी हो सकता है, दिमाग में भी प्रॉब्लम हो सकती है, पागल भी हो सकते हैं ज़्यादा रेडियो एक्टिव, अगर रेडियो एक्टिव मिनरल के संपर्क में लोग रहें तो। तो ये ये नुकसान है इससे। तो भाई साहब जितना भी सारा बेसिक और जितना भी सारा डेवलप हुआ है हमारे इंडिया में न्यूक्लियर के रिगार्डिंग, सारा हमने डिस्कस कर लिया इसमें, लेकिन लेक्चर लंबा हो गया उसके लिए सॉरी।